Subscribe Inforadix to get new business ideas. दोस्तों, आज का Business Idea काफ़ी खास है क्योंकि ये मात्र दो हज़ार रुपये में शुरू होता है। इसकी और भी खास बात यह है कि आप दो हज़ार रुपये में इसको शुरू करके सत्ताईस सौ रुपये रोज़ की कमा सकते हैं, यानी महीने में इक्यासी हज़ार रुपये आप बहुत आराम से कमा सकते हैं। मैंने बहुत सारे Business Idea आपको दिए हैं जिसमें अलग-अलग पूंजी के बारे में आपसे बात करी है कि इस पूंजी में इसको शुरू कर सकते हैं, लेकिन आज जो आइडिया है उसको आप मामूली सी पूंजी में शुरू कर सकते हैं। और ये प्रोडक्ट भी ऐसा है कि अभी के मौसम में ये काफ़ी ज़्यादा चलेगा, बल्कि ये तो हर मौसम में चलने वाला है, लेकिन गर्मी के मौसम में ये ज़्यादा बिकता है। दोस्तों, Business के लिए एक बात कही जाती है कि अगर आप वैसा प्रोडक्ट बनाते हैं जो बच्चों के बीच में पॉपुलर हो जाए तो फिर आपके Business को चलने से कोई नहीं रोक सकता। ये प्रोडक्ट भी बिल्कुल वैसा ही है, ये बच्चों के बीच में फेमस है। आप स्क्रीन पर अभी देख रहे होंगे कि बच्चे इसको खाना पीना काफ़ी पसंद करते हैं। अगर इसको बर्फ़ की तरह जमा दिया जाए तो लोग इसको खाते हैं और लिक्विड रहे तो इसको लोग पीते हैं। इसको तैयार करना कोई बहुत बड़ा रॉकेट साइंस नहीं है, वो क्या है मैं जल्दी से आपको बता देता हूँ। मैं पाँच लीटर पेप्सी जूस बनाने की विधि आपको बताता हूँ। जैसे जैसे आप इसका अमाउंट बढ़ाते जाएंगे सारे इंग्रेडिएंट का रेशियो भी वैसे ही बढ़ता जाएगा। तो सबसे पहले आप एक बाल्टी में पाँच लीटर पानी ले लें, जिसके अंदर आप चार सौ ग्राम चीनी रख दीजिए। आपको ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पे नींबू शर्ट मिल जाएगा, वो लगभग पैंतीस ग्राम इसमें डालना है। नींबू शर्ट काफी सस्ता आता है, रेट आपको स्क्रीन पर दिख रहा होगा। इसके अंदर सैकरीन भी तीन ग्राम डालना है। इन सारे इंग्रेडिएंट्स का मार्केट रेट क्या है वो आपको साथ में अभी स्क्रीन पर दिख रहा होगा। फिर आप ऑरेंज फ्लेवर कह लें या एसेंस कह लें, वो दो ढक्कन इसमें मिलाना है। फिर आपको आधा चम्मच ऑरेंज कलर डालना है। इस पेप्सी जूस की वैलिडिटी को बढ़ाने के लिए आपको आधा ढक्कन सिरका डालना होगा, जिसको बेंजोइक एसिड भी कहा जाता है। अब दोस्तों, बाल्टी में एक बड़े चम्मच के माध्यम से उस घोल को अच्छे से मिलाना शुरू कर दें। तब तक मिलाएं जब तक चीनी पूरी तरह से न घुल जाए। अब दोस्तों, आपको नल वाला एक टंकी लेना होगा जो अभी आपको स्क्रीन पर दिखाई दे रहा होगा। उसके अंदर छलनी के माध्यम से आपको पूरे जूस को छान लेना है और छने हुए जूस को उस टंकी के अंदर भर देना है। दोस्तों, क्या होता है जब सैकरीन वगैरह इसमें हम लोग मिलाते हैं तो उसका कुछ कचरा इसमें रह जाता है, वो सारा छन के बाहर निकल जाएगा। तो शुद्ध पेप्सी जूस अब उस टंकी के अंदर भर चुका है। अब आपको मार्केट में पेप्सी रोल मिलेगा। इस पेप्सी रोल का क्या कीमत है आपको स्क्रीन पर अभी दिख रहा होगा। पाँच लीटर पेप्सी जूस में लगभग तीन हजार से ज्यादा पेप्सी का पैकेट बनके तैयार होगा। अब आपको सात आठ सौ रुपए में एक पैकिंग मशीन आती है, वो ले लेनी है। अब दोस्तों, आपके पास पेप्सी रोल का पूरा एक बंडल है जिसका एक मुंह खुला होगा। उस खुले हुए मुंह को उस नल वाले टंकी में जाकर के ऐसे फिट कर दें और उसको अच्छे से बांध दें ताकि नल खोलने के बाद उसमें से कोई लीकेज ना हो सके। अब दोस्तों, आप नल को खोल दीजिए और ध्यान दीजिए मैं आपको क्या बता रहा हूँ। जैसे जैसे उसमें पेप्सी भरता जाएगा वो लंबा पाइप बनता चलेगा। तो आप क्या कीजिए कि पेप्सी उस नल में से पेप्सी का ऐसे मुंह भरता जा रहा है, उसको आप एक रूम के अंदर भरे हुए पेप्सी को ऐसे गोला बिछाइए जैसे सांप कुंडली मार के बैठता हो, ऐसे ऐसे गोला गोला भरे हुए पेप्सी पेप्सी के साथ, और बंडल आपके हाथ में है, उसको भरते जाइए, गोला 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 रूम के अंदर बिछाते जाइए। एग्जाम्पल के लिए आपको मैं फ़ोटो भी दिखा रहा हूँ स्क्रीन के ऊपर। ऐसे पूरा भर दीजिए, जैसे पूरा रोल भर जाए उसको वहाँ पर छोड़ दीजिए। अब दोस्तों, नल के पास जो मुंह था उसको धीरे से निकाल लीजिए, नल बंद कर दीजिए, उसका पूरा टंकी खाली हो चुका है। अब उसको आइए और पैकिंग मशीन के नीचे उस जैसे ये पाइप का वो रोल है तो इसको मुंह को यहाँ पे अच्छे से रख के उसको ऐसे सील कर दीजिए तो ये पूरा सील हो जाएगा, यहाँ से पेप्सी निकलेगी नहीं। अब क्या कीजिए कि जिस लेंथ का, मान लीजिए इस लेंथ का रखना है आपको, तो इस लेंथ का आगे यहाँ तक यहाँ तक उसको आगे सरका दीजिए और फिर पेप्सी पैकिंग मशीन से ऐसे दाब दीजिए, फिर ये कट के बाहर निकल जाएगा। फिर यहाँ भी मुँह सील हो चुका है, पेप्सी गिरेगा नहीं, वो पैकिंग मशीन दोनों तरफ से उसको सील कर देती है। उसका फिर उसको आगे घसकाइए, फिर उसको सील कर दीजिए, फिर आगे घसकाइए, फिर सील कर दीजिए और उधर आपका पैकेट तैयार होकर निकलता चलेगा। दोस्तों प्रोसेस बहुत आसान है। आठ सौ रुपये की मशीन है, कुछ सौ रुपये के इंग्रेडिएंट्स हैं। ये जूस को रखने के लिए नल वाली टंकी लेने में आपको कुछ खर्चे आए हैं और आपका पेप्सी पैकेट बनकर तैयार। अब आप एक बड़ा पैकेट सफ़ेद ले लीजिए जिसके अंदर लगभग बीस से पच्चीस पेप्सी पैकेट्स को रख देना है। ये जो लगभग बीस से पच्चीस पेप्सी पैकेट्स वाली जो बड़ी पैकेट है वो आपको नौ रुपये में बनकर तैयार हो जाती है, जो मार्केट में लगभग बीस रुपये में बिकती है। अगर आप होलसेल में बेचेंगे तो भी पंद्रह सोलह रुपये में आपको होलसेल में बिकती है। दोस्तों अब मैं आपको प्रॉफिट बताता हूँ। अगर आप रिटेल में बेच रहे हैं तो एक पैकेट पर आपको ग्यारह रुपये की बचत हो रही है, लेकिन अगर आप होलसेल में बेच रहे हैं तो एक पैकेट पर आपको लगभग आठ रुपये की बचत हो रही है। जब आप इसका उत्पादन करना शुरू कर देंगे और लोगों को पता चलेगा कि आपके यहाँ निर्मित हो रहा है, तो फिर रिटेल में जो बेचने वाले जो साइकिल पर घूम घूम कर बेचते हैं उनकी भी भीड़ आपके यहाँ लगने लगेगी। साथ में जो होलसेल में इसकी ट्रेडिंग करते हैं वो भी लोग आपसे आकर लेना शुरू कर देंगे। दोस्तों होलसेल में तो ये प्रोडक्ट ऐसा है कि बहुत ज़्यादा पैकेट बिकेगा, फिर भी मैं मात्र दो सौ पैकेट की आपसे बात करता हूँ तो आठ रुपये बचत के हिसाब से दो सौ पैकेट से आप एक दिन में सोलह सौ रुपये होलसेलिंग से कमाएंगे। उसी तरह से अगर आप मात्र सौ पैकेट अगर रिटेल वाले को बेच देते हैं तो वहां से आप ग्यारह सौ रुपये अर्न करेंगे, यानी आप रोजाना सत्ताईस सौ रुपये की कमाई करना शुरू कर देंगे। दोस्तों मुझे ये बताइए कि दो हज़ार रुपये की इन्वेस्टमेंट के साथ आप सत्ताईस सौ रुपये पर डे कमाना अगर शुरू कर देते हैं तो ये डील अच्छी है या नहीं। दोस्तों आप ये Business अपने दोस्तों के बीच में जरूर शेयर कीजिएगा, हो सकता है किसी को इस Business को देखकर रोजगार मिल जाए। दो हज़ार रुपये कोई बहुत बड़ी डील नहीं होती है। आज कोई भी इसको अगर सुनेंगे तो वो इस बारे में ज़रूर सोचेंगे। आप लोग भी इसके बारे में ज़रूर सोचिए। मैं मिलता हूँ अगली वीडियो में। ऑल द बेस्ट, जय हिंद।